तो मूवी की शुरुवात होती है एक जुवारी लड़के ली से जिसको पढ़ने लिखने की उमर में जुवा खेलने की लत लग गई आला कि ली काफी टैलेंटेड था क्योंकि वो दूसरों के रियक्शन से ही उनके पत्ते समझ लेता तभी वो यहां से पैसे चीत कर अपने अपार्टमेंट में पहुचा जहां आज उसकी मॉम भी आई हुई थी तभी उन्होंने ली से पूछा कि बिट्टे तुमारी पढ़ाई केसी चल रही है ली ने कहतो दिया कि मेरी पढ़ाई अच्छी चल रही है लेकिन असल में वो च्छा कर भी अपनी पढ़ाई पर फोकस नहीं कर पा रहा था ऐसे ही एक दिन जब वो कलब से वापिस घर आने लगा तभी उसे यह महिला मैडोना मिल गई जो कि काफी सैड थी तब ये दोनों कुछ खाने पीने पहुँचे जा मैडोना ने उसे समझाया कि तुम्हें अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि मुझे नहीं लगता तुम जैसे लपू लड़के के पास कोई भी टैलेंट होगा ली बोला कि तुमने कभी इस लपू के पपू को कमाल नहीं देखा इसलिए तुम ऐसा बोल रही हो इनकी ये बाते चली रही थी कि तब ही मैडोना एक गाड़ी देखकर भार आई जा एक आदमी जब अरदस्ती उसे अपनी गाड़ी में डाल के ले गया अब मैडोना चली तो गई लेकिन उसने ली के दिमाग में अपना घर बना लिया जिसके चलते ली सिर्फ उसके ही बारे में सोचने लगा अगले दिन जब वो वापिस घर जा रहा था तब ही उसकी टकर इस कार से हुई जिसमें ली ने मैडोना को भी देख लिया तब ही उसकार से ड्राइवर भार आकर ली को चमकाने लगा असल में ये सिर्फ एक ड्राइवर नहीं बलकि गैंबलिंग का किंग डीमन था जिसने ली की सेल्फ रिस्पेक को हड कर दिया तब ही मैडोना और डीमन यासी चले गए जिसके बाल ली ने देखा तो उसके साइकल का पहिया भी तूट चुका है इसलिए वो उस पहिये को लेकर डीमन के पास पहुँचा जहां उसने डीमन को एक पॉकर गेम के लिए चैलेंज किया तब डीमन ने अपने 10,000 डॉलर की शर्त लगाई जिस पर ली भी अपने 10,000 डॉलर लगाने के लिए मान गया लेकिन जैसे ही गेम आगे बढ़ा तब ली ने कीमत और बढ़ाते हुए कहा कि अगर मैं तुमसे एक भी मैच जीत गया तो मैं एक दिन या कहूं रात के लिए मैडोना को डेट पर ले जाऊँगा डीमन भी खुशी-खुशी इस चीज के लिए मान गया अब इनका जुवा स्टार्ट हुआ जिनमें इनकी डीलर कुद मैडोना थी गेम के शुरुआत से ही ली काफी कॉन्फिदेंस में था कि वो इस गेम को चुटकी बजा कर जीत जाएगा जिस बीच में इन भाई साब ने अपनी सारी चिप्स दाउं पर लगा दी लेकिन जब डीमन ने अपने पत्ते दिखाए तो ली का मुँ पोने किलो का रह गया कि ये क्या हुआ? फिर भी उसने हार ना मानते हुए काफी सारे पैसे उधार लिये जिसके बाद ये गेम फिर से शुरू हुआ गेम फिर से शुरू जरूर हुआ लेकिन ली की जिंगुर जैसी किस्मत ने अपना रंग नहीं बतला ये देखकर मैडोना ली को मना भी करने लगी लेकिन अभी तो इन भाई सब को कैसे भी करके मैडोना को डेट पर ले जाना था जिस चक्कर में उसने अपना सब कुछ खो दिया क्योंकि भाई ने सपने देखे थे मैडोना की आखों में डूबने के लेकिन इस सपने ने उसे करजे में डूबा दिया यहां से कहानी कुछ दिन आगे आई जहां ली को उसके लेंदार बेल्ट टीटमेंट दे रहे थे जिसे बीच यहां ये लंबी जुल्फवाला जैक आया जो इन लोगों से बोला कि छोड़ तो उस लड़के को तुमारा जितना भी करजा है मैं उतार दूँगा भाई ने ये लाइन इतने confidence में बोली कि जिसे करजा उतारने की जगा छट से कपड़े उतारने की बात हो रही हो खैर इस चक्कर में ली जैक का करजदार बन गया इसलिए वो जैक से बोला कि मैं आपका सारा उधार जल्दी चुका दूँगा जो कि हर करजदार कहता ही है खैर तब जैक ने उसे अपने पुराने दोस्त के बारें बताया जिसे gambling का Lord कहा जाता था और वो दोस्त और कोई नहीं बलकि ली का ही फादर था तब जैक उससे बोला कि तुम मुझे एक रुपा भी मत देना क्योंकि मैं तो खुद तुमारे पापा का करजदार था ये सुनकर ली यहां से जाने लगा तब ही जैक उससे बोला कि एक बार चैक जरूर कर लो कि कहीं डीमन के साथ तुमारा वो मैच एक जाल तो नहीं था ये सुनकर ली जल्दी से उस जगा पहुँचा जहां वो डीमन के साथ मैच हार गया था तब उसे पता चला कि असल में उस दिन मैडोना खुद डीमन से मिली हुई थी अगले दिन ली वापिस जैक के पास पहुचा जहां वो बोला कि प्लीज आप मुझे जुआ केलना सिखा दो तब जैक उसे मना करते हुए कहने लगा कि देखो जोए में इंसान पहले तो पैसा हारेगा फिर अपनी फैमिली और फिर अपनी आत्मा को ही खो देगा लेकिन तब भी ली उसकी बात ना मानते हुए बोला कि मैं आपको अपना टैलेंट प्रूफ करके दिखा सकता हूँ इतना कहने के बाद उसने जैक को कैसीनो का एक गेम जीत कर दिखाया जिससे कि जैक ने उसे अपनी टीम में शामिल कर लिया और टीम मैंने इसलिए कहा क्योंकि जैक के साथ और भी लोग मिले हुए थे जिनमें ये है खाँची, एक कार्ट डिलर वॉन और ये बोडी से धोका देने वाली क्यूटी नौरा असल में ये लोग यहाँ एक बिजनसमेन मूल को फूल बनाने की प्लैनिंग करने के लिए खटा हुए जिसमें इनका प्लैन यहाँ से शुरू हुआ कि अगले दिन खाची और नौरा मूल से एक मीटिंग करने पहुँचे क्योंकि इने मूल की प्रॉपर्टी का एक हिसा खरीतना था प्रॉपर्टी देखने के बाद ये लोग खाना खाने पहुँचे जहाँ इने मूल को एक गेम खिलने के लिए फसाना था और इस काम में नौरा ने अपना पूरा सहयोग दिया अब इनका गेम स्टार्ट हुआ जहां ये लोग मूल को हरा कर उसकी सेल्फ रिस्पेक को हर्ट करने लगे कि मूल तू तो गेम खिलने में भी है फूल इस हार के बाद मूल का इगो हर्ट हो गया इसलिए उसने जैक के कहने पर दो टाजा टाजा इन सिंपल वर्ड्स मान लो कि प्रोफेशनल जोवारी तो मूल ने जैक के कहने पर दो प्रोफेशनल जोवारी वॉन और ली को हायर कर लिया मूल ने जैक की बात भी इसले मानी क्योंकि जैक अपने टाइम का सबसे बड़िया टाजा था अब उसी शाम फिर से इनका गेम शुरू हुआ जहां मूल ने अपनी तरफ से ली और वॉन को ये गेम खेलने के लिए कहा ताकि ये दोनो नौरा और खांची को हरा सके ली और वॉन ने बड़ी असानी से खांची और नौरा को हरा दिया जिसे देखकर मूल काफी खुश हुआ कि आखिर मैंने अपना बदला ले लिया इसी खुशी में उसने ली को 10,000 डॉलर दिये कि चलो तुमने मेरी इज़द बचा ली तभी खांची ने दुबारा से मूल को खेलने के लिए बुलाया क्योंकि उसे अपनी हार का बदला लेना था लेकिन असल में तो अब इनका रियल प्लैन शुरू हुआ क्योंकि इस वक्त मूल पूरा कॉन्फिडेंस में था कि ली और वॉन उसे जिता ही देंगे अब इनका गेम शुरू हुआ जिसमें फिर से खाची और नौरा की टीम हारने लगी ये देखकर मूल काफी खुश हुआ कि सारे पत्ते मेरे इसाब सही चल रहे हैं लेकिन तभी नौरा ने बड़ी चलाकी से वो पत्ते बदल दिये जिसके बाद इन्होंने मूल को तब तक उकसाया जब तक उसने अपने सारे चिपस दाओं पर नहीं लगा दिये ये देखकर खाची ने परिशान होने का नाटक किया जिससे मूल को लगा कि उसके पत्तों के आगे खाची के पत्ते खाग बराबर है लेकिन जब खाची ने अपने पत्ते इन सब के सामने रखे तो मूल और उसके चेलों की सारे खुशी दुख में बदल गई क्योंकि मूल यहां असली वाला फूल बन चुका था पर तब भी वो ली और वोन से कहने लगा कि हम जल्दी ही उनसे सारा पैसा वापिस जीत लेंगे इतने में ही यहां एक गाड़ी आई जिसमें पता है कौन थी मैडोना जिसको देखकर ली का मन भी दोना-दोना करने लगा तब ही उसने मूल से पूछा कि आखिर तुम इस मैडोना को कैसे जानते हो मूल बोला कि वो तो मेरी प्यारी पार्टनर है यह सुनकर ली भी सोचने लगा कि यह बुड़ा फालतू बाते बहुत करता है लेकिन फिर उसने बताया कि वो मेरी ऐसी बिजनेस पार्टनर है जिसको मैंने सिर्फ बाकी लोगों को फसाने के लिए रखा हुआ है यह सुनकर ली मैडोना के पास पहुचा जहां वो बोला कि तुम मूल से अलग हो जाओ क्योंकि हम जल्दी ही उसका सारा पैसा लूट लेंगे यह बता कर उसे लगा कि जैसे मैडोना उसे इनाम देगी और हाँ बिल्कुल सही लगा मैडोना ने उसे बढ़िया इनाम तो दिया लेकिन उस मज़े के बाद ली को सजा के लिए भी तयार होना पड़ा क्योंकि मैडोना ने मूल को सब कुछ बता दिया था तब मूल के आदमियों ने ली को परसाथ देना शुरू कर दिया दूसरी तरफ उसके कुछ आदमी नौरा और खाची को भी पकड़ने पहुँचे जहां खाची ने जादा ही हवाबाजी दिखाते हुए नौरा को तो वॉन के साथ यहां से भेज दिया लेकिन खुद इन गुंडों से मार खाने लगा यहां मूल ली को लेकर रेड लाइट एरिया मतलब रेड लाइट पर पहुँचा जहां लाल बत्ती के बीच किसी ने इनकी कार लाल कर दी और यह और कोई नहीं बलकि जैक ही था जो ली को अपने साथ लेकर यहां से चला गया अगली सुबा जब ली की आँख खुली तो यहां जैक की पूरी टीम थी सिवाए खाँची के तब ली बोला कि भाया मुझे माफ कर दो मेरे मूँते निकल गई तब जैक ने उसे कहनी बताई कि बहुत टाइम पहले मैंने ही तुमारे डैड को धोका दिया था जिसके चलते डीमन नाम के जवारी ने उन्हें जान से मार दिया जैक बोला कि धोके बाच की कोई माफी नहीं होती बलकि वो तो खुद इस गिल्ट में जीता है कि उसकी वजह से किसी की जान चली गई ये सुनकर ली इस टीम को छोड़कर चला गया और जैक भी खाची को बचाने के लिए निकल गया यहां से कानी कुछ मैनों आगे आई जान ली अभी भी ताश पत्तों में ही लगा हुआ था तब ही उससे मिलने वह खाची पहुचा ली ने उसे देखते ही माफी माँगनी शुरू कर दी तब खाची बोला कि किस बात की माफी तुम्हारी वज़ा से जैक मारा गया ये सुनकर ली का दिमाग इल गया कि जैक कैसे मर सकता है तब खाची ने बताया कि जैक ने खाची को बचाने के लिए फुद को मूल और डीमन के हाथों सौब दिया ये सुनकर ली ने फैसला किया कि वो मूल और डीमन से जैक और अपने पिता का बदला जरूर लेगा इसलिए वो यहां से सीधर डीमन के अड़े पर पहुँचा जहां वो बोला कि मैं तुम से एक फाइनल मैच करना चाहता हूँ जिसमें बाजी पैसों पर नहीं बलकि हमारी जान पर लगेगी डीमन और मूल भी इस मैच के लिए तुरंत मान गए क्योंकि वो तो पहले भी ली को हरा चुके थे अब मैच से एक रात पहले मैडोना ली से मिलने पहुँची जहां वो बोली कि क्या तुम डीमन के पैसे चुराने में मेरी मदद करोगे ली बोला कि मैं तुम्हारा विश्वास क्यों करूँ मिस डबल डोल की तब मैडोना बोली कि तुम तो वैसे भी उस मैच को नहीं जीत पाओगे क्योंकि मूल और डीमन एक टीम बना कर खेलेंगे असल में मैडोना को डीमन से बिल्कुल फरक नहीं पड़ता था क्योंकि डीमन ने अमेशा से उसके साथ बुरा भरतावी किया ये सुनकर ली ने उसे कमरे में बुला लिया जहां में पता चला कि ली तो पहले ही मूल के साथ मिल चुका है जिसने अब मूल को भी मैडोना का असली चैरा दिखा दिया कि ये डबल ढूल की इधर से उधर भागती रहती है तब मैडोना अपनी जान बचाने के लिए इनके साथ ही मिल गई जिसके बाद इन्होंने डिसाइट किया कि ये लोग डीमन को हरा कर वो सारा पैसा आपस में बाट लेंगे अब अगले दिन जब गेम शुरू हुई तो इन सबकी टांगों को चैन से बांद दिया गया ताकि कोई भी रोने दोने का भाना करके यहां से भाग ना पाए क्योंकि इस गेम में जो हारेगा वो डारेक्ट समुद्र की तरफ रवाना हो जाएगा अब इनका गेम शुरू हुआ जिसके बीच में ही लीने डीमन से पूछा कि तुमने मेरे डैड को क्यों मारा था तब डीमन ने बताया कि तुम्हारे डैड ने जैक के कहने पर बहुत सारे पैसे चुराए थे जो उन्होंने कभी वापिस नहीं दिये इसलिए ही मैंने तुम्हें करदे में डुबा कर अपने वो बदला पूरा किया था इनकी इस कलेश बाजी के बीच ही मैडोन अपना गेम खेल गई जिसमें की मूल ने भी अपने पूरा सहयोग दिया तब लीन ने डीमन को तब तक प्रवोक किया जब तक डीमन ने अपने सारे चिप्स दाउपर नहीं लगा दिये डीमन सोचने लगा कि वा भाई एक गंटे में पैसा डबल यही सोचते हुए उसने अपने कार्ड दिखाए कि देखो मैं जीत गया लेकिन मैडोनक के कार्ड बदलने की वज़ा से इस गेम में डीमन नहीं बलकि मूल के साइड में बैठा ली जीत गया डीमन के हाड़ते ही एक ड्रम ने उसका पैर अपनी तरफ खीचा जिससे कि वो पानी में जाकर डूपता कि उससे पहले ही उसने किनारा पकड़ लिया यह देखकर मैडोना अपनी चैन खोलकर मतलब पैरों की चैन खोलकर डीमन के पास आई जहां उसने डीमन का वही हाथ काड़ दिया जिससे उसने वो किनारा पकड़ा हुआ था अपना बदला पूरा करके मैडोना यहां से बिना पैसे लिए चली गई जिससे कि यह सारे पैसे मूल और लीके हो गए वो दोनन पैसों को लेकर इस शाहर से भार जाने लगे उसने कहा ही था कि तभी ड्राइवर ने उल्टम मूल के सीने को ही अपना चाकू गिफ्ट कर दिया जिससे कि मूल पर फूल की माला चड़ गई असल में ली ने पहले ही उस ड्राइवर को अपने साथ मिला लिया था जिसके बाद ये उस कार को ठिकाने लगा कर अपना अपना हिस्सा लेकर चले गए कुछी दिन बाद ली ने जैक की टीम के लिए काफी सारे पैसे विजवाए ताकि वो उस गलती की कुछ तो भरपाई कर सके अब यहां से वो अपने घर पहुचा जहां उसने अपनी मॉम को बताया कि मैं एक्जाम में पास हो गया हूँ तब उसकी मॉम ने भी उसे एक बात बताई कि तुमारे पापा तुमारे लिए कुछ छोड़ कर गए थे जिसको मैंने अभी तक तुमसे छुपा कर रखा लेकिन अब मैं उस चीज को तुमारे हवाले करती हूँ और वो क्या था दोस्तो वो थे बहुत सारे पैसे लेकिन तब भी अब ली सही रास्ता चुनते हुए एक बैंक में जौब करने लगा क्योंकि वो ये समझ चुका था कि गैंबलिंग का रास्ता उसका फ्यूचर खतम कर देगा और दोस्तो सच में गैंबलिंग बहुत खराब चीज है लोग के घर तक डूप जाते हैं इसमें एवन मेरे पास बहुत सारे स्पॉंसर आते हैं के सार आप हमारी गैंबलिंग या बैटिंग साइड का पर्मोशन कर दो लेकिन मेरा आपसे प्रॉमिस है कि इस चैनल पर ऐसी किसी भी गलत चीज का कोई पर्मोशन कभी नहीं होगा अब चलो आज के शाउट आउट देखें जहां डिलू भाई नेपाल से वीडियो देख रहे हैं आप कहां से देख रहे हो कमेंट करके बताओ और सही जागा बताना कहीं लिख दो यूगांडा फूगांडा हाई ड्राफ भाई तुमारा नाम मैंने वीडियो में ले लिया आप चलो सोर पे पेटियम करो और हाँ ये कुछ अलगी परजाती निकल कर आई है जो कोई कहता है शाउट आउट नहीं दिया तो सुपारी दे दूँगा एड्रेस इबील कर दूँगा मरने के बाद भूद बन कर डराऊंगा सिंगल रह जाओगे अलाना फलाना ए इनके कमेंट पढ़के एक बंदे ने कहे भी दिया कि शाउट आउट मांग रहे हो उधारी मांग रहे हो क्या कर रहे हो भाई मेरे को तो कुछ अलगी चक्कल लग मतलब कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक कॉमेंट करके जरूर बताना बाखी हम मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहंद